आप सब लोग ने सुना होगा कि हम सब के लिए 12 राशिया हैं हम सब के चार्ट में और 12 राशियों के 12 जोतर लिंग है लेकिन अइसे नहीं होता है जोतिर लिंक निकालने का एक अलग तरीका है वो मैं आपको आज सिखाऊंगी लेकिन यहाँ पर मैंने नाम लिख दे हैं कि यह जो एक से एक बारे तक नमबर सिखे हैं यह बारा राशिया है हमारी तो जो मेश राशी है एरीज उसके लिए रामेश्वरम है सेकिंड नमबर के सिक्स नमबर है वाड़ी वागो कच्णिय उसके लिए मलिका अर्जुन है सेविंत नमबर लिबिर्णकर जो वहाकालेश्वर हैं उसके लिए गिरि शनेश्वर है फिर 9th number Sagittarius है उसके लिए विश्वनाथ है मतलब धनु राशी के लिए और 10th नमबर जो मकर राशी उसके लिए भीमा शंकर है एक्वेरियस है मतलब कुम्भ राशी उसके अब आपको ऐसा लगेगा भगवाल शीरी राम और भगवाल शीरी कृष्णी की कुंडली है जो मैंने बनाई है आप पर एक्जाम्पल देने के कि हम लोगों को किस तरीके से यह निकालना है कि हमारी कुंडली को देखकर करके आपको यह पता चलना चाहिए कि आपके जो अध बनाई हो रहा है आप वह देख लिए जैसे ऑगवाल शीरी राम की चार्ट में चार नंबर की राश्य उदय हो रहे हैं तो मतलब उनका यह हो गया उमकारेश्वर सुम्नात हो गया तो यह एक जनर्र तरीका है निकालने का बड़ एक्टम आपको एक्कुरेंट निकालना त इसका एक दूसरा तरीका है निकालने का जो आज में सिखाऊंगी आप लोगों ने सुनाऊगा आरुद्यू लगन जो या आरूड लगन दोनों तरीके से उसको बोल डेते हैं जिसको आपने देखा होगा चार्ट में ए-e-e-l की घाम से भी लिखाऊँगा आरूड लगन ठी उससाब से आप देखोगे कि आपकी personality क्या है वो आपकी reality है जो आपको पता है पट आरून लगन होता है जिस तरीके से लोग हमको देखते हैं अगर मेरी कोई कुंडली है और मेरी कुंडली का जो लगन है वो मैं हूँ वो reality मुझको पता है मेरी के मैं क्या हूँ लेकिन जो मे यहां पर सबसे पहले हमको आरुण लगन निकालना सीखना है और मैंने यह दो चार्ट्स इसके लिए लिए क्योंकि आरुण लगन निकालने के ना जो तरीका मैं बताऊंगी उसमें फिर आप लोगों को यह कि अगर किसी के लॉड जो है ना यह जो जो राशी उद्य हो रही है उसके लॉड अगर उसी घर में बैठे हो गया तो आरुण लगनु वह चाहेगा इसके लिए मैंने आपको यह वाला एक भगवान श्री राम के कुंडली लिए सबसे पहले हम भगवान श्री कृष्ण से श अरुण कि धर बैठा है थे छॉड हौ्स मैं तो आप कैसे गणोगे लाशी उद्य हो रहे है उसे कितने हाउसे आझे थे होच 3 houses आगे बैठे हुए हैं, तो 3 houses आप यहां से गिन होगे, Venus A 1, 2, 3, तो मतलब 6th house यह भगवान शीरी कृष्ण का AL हो गया, ठीक है, यह आपने आरुन लगने निकाल लिया, इस इस फर्स्ट वे, तो भगवान शीरी कृष्ण का यह जो 5th house है, 5th house आरुन लगने हो गया, अब अब हमने आरुन लगने निकालने से हम यहां पर जोति लिंग तक नहीं पहुंच सकते हैं, मैं आपको बताती हूँ हमको कैसे निकालना होगा, अभी आरुन लगने निकाला हमने, उसके बाद भगवान शीरी राम की कृंडली पर आ जाएए, अब यहां पर एक आपको प्र आरुन लगने नहीं हो सकता, because that is the truth, और आरुन लगने ना, that is the perception नजरिया है, जो सही भी हो सकता है, गलत भी हो सकता है, हम हम को कैसे रप्रेजेंट करते हैं, लोग हम को किस तरीके से देखते हैं, हम कैसे पोर्ट्रे करते हैं, वो भी इतना शाहिद बैटर नहीं करता है, बहुत सारे लोग वोते हैं कि मैं चाहें कि इतना भी अच्छा कर लू किसी के लिए कुछ भी कर लोग मुझे गलती समझते हैं तो उनको उनका आरुन लगने देखो इसकी condition क्या है तो उसर आपसल को पता चलेगा why people are taking them wrong क्यूं गलत समझते हैं हैं कि यहाँ पर मून तो ईक्वेते हैं तो सबसे एक rule है जो सबसे बड़ा वो समझते हैं one और seven कभी भी आरुनने लगने नहीं होंगे depends आपको जो हम हैं वो हम उन दुनियाकर जरूरी ने हम ऐसी ही देखे, जो हम बोलते है कि हम को, हम दुनिया के सामने, जहाब तो जैसे हम ऐसे देख रहे हैं सामने, लेकिन ऐसा होता है, जरूर कुछ नहीं चीज होती है, विच विच वी हाईड, वीर नौट पुटिंग आरसे वारीयल शेल्फ इंफंट अफ पुब कि यहां से जभी भी हमारा इसमें क्या रूलता कि जो राशी उद्राय हो रही है उसके लॉड को देखो और उस लॉड से गिन करके आप पहुंच जाओ ठीके वहां तक आप पहुंच गे आपको यहां का मिल गया अब यहां गिनने का तो कुछ है ही नहीं तो हम आप पर ना 10 लेतें तकद यहां से भगवान् शिरी राम के लिए आप यहांसे कैसे गिनेंगे 12345678910 तो आपकी जो भगवान् शेर्य राम का को सा हों,, एक नमबर जहां पर सूर बट्न है ठीक सब wilt और लेकिन यह है एरीज की राशी एरीज सुरु तो बैठे हुआ वे राशी एरीज है न अब भी हमने निकाला आरून लग न अब आपने मैंने आपको पहले भी कंसेप्ट पता है था ट्राइन का चेप्ट जो केंद्र स्थान होते है न वह विश्नु स्थान होते है और चो तू पार्स केंद्र एंड ट्राइन इस तू थिंग सांसीडर वैरी ऑस्पीछ तो आर हम लोग क्या करेंगे कि जहां एल है एल से आप ट्राइन देखोगे ट्राइन फ्रॉम एल मैं यहां लिख देते हूं क्या ट्राइन त्राइन आरोन लागन आरोन लगन इटरू केंद्र मीज 1 4 7 & 10 फ्रॉम मून फ्रॉम वेर यह मून इस सिटिंग अब आपको यह देखना है कि आप अपने एल जहां भी आपका एल आया है ना वहां से आप ट्राइन देखो 1 5 9 और जहां मून बैठे हैं आपके अब मून बैठे हैं वहां से चाह एक चाह सादस 1 4 7 & 10 देखने हैं और उन दोनों के जो भी एक कॉमन राशी पड़ेगी देट कॉमन राशी इस कंसीडर्ड ही और एज यौर जोतर लिंग अब जैसे भगवान शीरी राम का कर हम लोग तो यहां पर 1 5 9 आपको हम सबको ट्राइन पता है कि अगर यह वन नंबर आया तो 1 5 9 आप का पृदिन का मून का हम लोग टेखें कि केंद्र में मून थे में क्या है तो 1 4 7 10 थीक है तो अब ही क्या हो गई एक फस्ट म sincerely का मून है 1st उटी और कॉमन क्या हो गया इसमें क्यूंकि यह अरुलरि लंग न दिन्वर बना था तो इसलिए एक नमबर आ गया एरी इस तो रामेश्वरम भगवान शीरी राम का जोते लिंग हो गया इनको इनका नाम भी जोते लिंग का नाम भी रामेश्वरम के नाम से भगवान शीरी राम के नाम पर है अब आप उसके बाद इस पर आए भगवान शीरी कृष्णी की कुंडली पर भगवान शीरी 10 और 2 का ट्राइन हो गया अब मून भी भेटा है तो मून का एक चार्ज साथ दस देंगे तो कॉमन इंके में क्या हो गया दो नंबर हो गया तो सेकिंड नंबर की जो यह हो गया ना राशी वो टॉरस है तो सोमनाथ यह भी भगवान शीरी कृष्णी के नाम पर पता है नॉर्मल किसी भी इंसान का एक यह ले लेती हूं एक्जाम्पल आपको समझ में आएगा सब्सक्राइब यह एक चार्ट है किसी नॉर्मल इंसान का ऐसे एक मैं बना देती हूं 10,11,12,1,2,3,4,5,6,7,8,9 ठीक है केतु इस सिटिंग हीर राहू सिटिंग हीर मून इस सिटिंग हीर संने सपस्टिंग हीर मुल फेी नॉर्ज सपीृ तयंसान क्यों ओकराइब गार्ण मुल इस भी सपोज यह किज़ी का चार्ट है , तो अभी इसमं कय瑕 हीर इसकाhone है 10 number तो जो Capricorn है Capricorn इनके Lord कि जा करके बैठे हैं 8th house में बैठे है Saturn इहां पर बैठे है 1,2,3,4,5,6,7,8 खुद से 8th बैठे हैं तो हम लोग क्या करेंगे अब जहां Saturn बैठे हैं हम वहां से counting करेंगे जितने houses या आगे बैठे हैं उतने houses 1,2,3,4,5,6,7,8 तो इनका AL क्या आय जाएंगे जो हमने पहले लगाए ती AL का ट्राइन ले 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 लिए ट्राइन अब को बता है इसका साथ 1248 बन जाया का जैसे बहुता देख्या से 12 345 मतलब 12 नंबर की राशी 4 नंबर की राशी 5 6 7 8 9 12 4 8 12 का इनका ट्राइन मिला या इनको AL का ट्राइन मिल गया अब हमको 1478 आप मून से 4 नंबर क्या जाएगा 1234 यह आया हो 5677 एट-न थैन तो अभी क्या हो गया 1 वान नंबर यह हो गया फोर नंबर यह हो गया 7 नंबर यह था तो अरून लगन और यह भी इनको भी मिल रही है पाइसे लुगे तो इनका तो इनका जोतिर लिक तो इस तरीके से आप लोग अपने अपने चार्ट खोलिये अपना आण अरून निकालिये और उस चार्ट में आप देखें कि किस तरीके से किस तरीके से आप लोग को टाइम मिलता है जाने का और दर्शन करने का आपकी जो चार्ट की energy है which is connected with one of the jyotir link यू हाव to find your jyotir link and you have to visit it हर Jyotir link और पना एक महत्व है आपकी जो energy apart from that एक चीज और है जो बहुत important है जैसे यह जोते लिंग का जो concept है आप जैसे हम सबको पता है कि हमारे exaltation science पता है सबको कौनसी राशी किदर जाकर exalt होती है जो मैंने पुराने वीडियो में exaltation का पता है तो आप उसमें से देख लेना अगर नहीं पता आपको suppose किसी करियर में कोई प्रॉब्लम आ रही है मार्स किदर जाकर exalt होता है 10 नंबर में 10 नंबर की जो यह है ना भीमर शंकर है ठीक है कैप्री कॉर्ण के तो मार्स कैप्री कॉर्ण में अगर किसी को प्रॉब्लम है अब जैसे मैंने यह अभी रब कर दिया जैसे किसी भी चार्ट में आप यह देखोगे कि कोई अगर ऐसा कोई combination बना हुआ है या आपको चार्ट नहीं भी देखना आता है अगर आप देख रहे हो कि आपको आपके करियर में प्रॉब्लम है तो आप यह देखो कि आपके करियर में कौन से नंबर की राशी बैटी है उसमें कौन सा प्लैनिट एक्सॉल्ट होता है अगर सपोज जैस आपके मैरेज लाइफ अच्छी चलने के लिए वेनस इस वेरी इंपॉर्टेंट वो इसका अच्छा होना अच्छी प्लेस पोर आपके प्रॉब्लम चल रहे है तो आप किधर जाओगे वेनस किधर है ए एक्सुल्टेशन में 12 पाइसे में तो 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 आपको फेम नहीं मिल रहा है तो आपको फेम किस से चाहिए सूरे से चाहिए सूरे देखा सूरी की कंडिशन इतनी अच्छी नहीं यह सीले आपको मिलनी रहा और वोकिंग सो हार्ड बट स्टिल्य और नट गेटिंग तो वोट यू विल दू सूरे एक्षॉल्ट होते हैं अगर आपको चाना है तो आप रामेश्वरम के दर्शन कीजिए आपको अपनी लाइफ में आपके चार्ट में जो भी चीज जो भी आपको असा दिखता है ना प्लैनेट बहुत वीक है या राशी बहुत वीक है उससे रिलेटेट आपको रिजर्स पॉजिटिव चाहिए उसकी अनर्जी खराब है तो आप उस पर्टिकुलर वह देखिए कि वह पर्टिकुलर कारक प्लैनेट किस चीज पर प्लैनेट किस चीज का कारक तत्व देख लो सबसे पहले फिर आप यह देखो कि अच्छा मेरे को जौपना प्रॉब्लम है मार्स है मेरा मंगल है मुझे स्टडी में मेरे बच्चे को प्रॉब्लम है मर्करी को देखना है ग्यान चाहिए और टीचर और नौर वरी सक्सेस्फुल और मतलब किसी भी तरीके का नॉलिज तो गें गेंस हमको नॉलिज के भी गेंस होते हैं हमारी प्रॉसपरेटी भी है तो हमारे जुपीटर है हमको ह सबकुछ है सबकुछ होते हुए भी उनको किउ जरूवत है उसके unkospeetual upliftment की जरूवत है तो जुपीटर की जर चाके जके अग्सवाल होते है तो चार नंबर में तो चार नंबर ओमकारिश्वर है आप ओमकारिश्वर जाओ जाने शे मैंने में एक बार जाकर विजित करो तो I would suggest कि साल में एक बार तो और इंसान को जाना चाहिए just to get the energy of particular Jyotir Ling which is connected to yourself that is the one remedy and apart from that those who are staying out of India or there might be some terms and conditions they cannot visit so far तो आप क्या करो याप के कोई पैरेंट है आप के घर पे कोई ऐसा इंसान है जो नहीं कर सकता है या बच्चा चोटा है नहीं लेकर जा सकते आप जो भी सखमिस्टैंसे हैं आपकी तो आप पटिकुलर जोते लिंगा के मंत्र जो होते है ना उनको चेंट करने स्टार्ट कर दो आप ओम नमस्षिवाय एक यह तो सबको पता है इस तरीके से आप सारे मंत्रों को जो भी आपके मंत्र है जोते लिंके आप उस मंत्र को चेंट करना स्टार्ट कर दो तो उसकी एनरजीज भी आपको मिलेंगी तो अगर आपको इस वीडियो में कुछ डावट होगा तो प्लीज पूछ लीजेगा और कमेंट बॉक्स में लिख दीजेगा तो मैं उसको आंसर कर दोंगी अगर वीडियो अच्छा लगाओ तो लाइक कीजे सब्स्राइब कीजे और शेयर कीजे थैंक यू